Hello everyone, very very good morning to all of you. My dear students, मैं विश्वजीत रंजन तुम सबों का विशु सर अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर सभी स्टूडेंट्स का स्वागत करता हूं। आज का जो ये वीडियो सेशन है, इस वीडियो सेशन में हम तुम लोगों के साथ एक नए सब्जेक्ट को शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है basic surveying. My dear students, surveying जिसे हम लोग सर्वेक्षण भी कहते हैं, अगर हमें किसी भी क्षेत्र का मैप बनाना है, नक्शा बनाना है, तो हमें सबसे पहले उस क्षेत्र में जाके सर्वेक्षण करना पड़ता है, जिसमें हम लोग उस क्षेत्र में अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है तो वो ऑब्जेक्ट का रिलेटिव पोजीशन क्या है उसे हम लोग ज्ञात करते हैं। इस विधि को, इस प्रोसेस को कहते हैं डेटा कलेक्शन। और जब डेटा हमारे पास कलेक्ट हो जाता है क्षेत्र का सर्वेक्षण करने के बाद, तो उस डेटा के आधार पर हम लोग एक मैप को तैयार करते हैं, एक नक्शे को तैयार करते हैं। For example my dear students, let us suppose हमारे पृथ्वी पर यह कोई एक ऐसा क्षेत्र है जिसका हमें मैप तैयार करना है, नक्शा बनाना है, और इस क्षेत्र में, इस क्षेत्र में यहां पर कोई एक ऑब्जेक्ट है, कोई एक ऑब्जेक्ट है। तो माय डियर स्टूडेंट्स, अगर यहां पर हम एक रेफरेंस पॉइंट मान लें, क्या मान लें, रेफरेंस पॉइंट मान लें, तो माय डियर स्टूडेंट्स इस रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में इस पॉइंट का क्या पोजीशन है। पोजीशन कहने का मतलब यह है कि इस रेफरेंस पॉइंट के सापेक्ष में यह पॉइंट, ये ऑब्जेक्ट कितने दूरी पर है, तथा, तथा ये जो पॉइंट है, ये जो ऑब्जेक्ट है, इस रेफरेंस पॉइंट के रेस्पेक्ट में, इस रेफरेंस पॉइंट के रेस्पेक्ट में किस दिशा में है, किस दिशा में है, इसको ज्ञात करते हैं। और जब इस ऑब्जेक्ट का इस रेफरेंस पॉइंट के सापेक्ष में, इस रेफरेंस पॉइंट के रिलेटिव में दूरी तथा दिशा हमें ज्ञात हो जाती है, तो इस डेटा, इस इंफॉर्मेशन के आधार पर फिर हम इस क्षेत्र का नक्शा बनाते हैं। इस क्षेत्र में बहुत सारे ऑब्जेक्ट होंगे, बहुत सारे पॉइंट होंगे। जैसे आप लोग देखते हैं भारत का जो नक्शा है, भारत का जो नक्शा है, ये मान लीजिए ए फोर साइज का सीट है, इंडिया का ये एक मैप है, इसमें यहां पर मान लीजिए पटना है, तो इस पटना के रिस्पेक्ट में दिल्ली कहां पर होगा, मुंबई कहां पर होगा, बेंगलोर कहां पर होगा, जम्मू कश्मीर कहां पर होगा, कन्याकुमारी कहां पर होगा, कैसे पता करोगे, कैसे नक्शा बनाओगे? तुमको इस क्षेत्र का, भारत का सर्वेक्षण करना पड़ेगा, जिसमें तुमको ज्ञात करना पड़ेगा कि ये जो दिल्ली है ये पटना से कितने दूरी पर है, ये जो दिल्ली है ये पटना से किस दिशा में है, ये जो मुंबई है ये पटना से कितने दूरी पर है, ये जो मुंबई है ये पटना से किस दिशा में है, ये तुमको ज्ञात करना पड़ेगा। तो माय डियर स्टूडेंट, सर्वेइंग अर्थात सर्वेक्षण एक कला है, एक आर्ट है, जिसमें क्या किया जाता है, पृथ्वी के सतह पर, पृथ्वी के सतह के ऊपर या पृथ्वी के सतह के नीचे यदि कोई भी ऑब्जेक्ट है तो इसका पोजीशन किसी रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में क्या है, अर्थात रेफरेंस पॉइंट से इसकी दूरी क्या है, इसकी दिशा क्या है, इसको ज्ञात किया जाता है और उस जानकारी के आधार पर इस क्षेत्र का क्या किया जाता है, नक्शा तैयार किया जाता है। क्लियर हो गया माय डियर स्टूडेंट्स? तो इस सब्जेक्ट में हम लोग को यही पढ़ना है, कैसे हम लोग किसी क्षेत्र का सर्वेक्षण करते हैं, उस सर्वेक्षण में जो हमें जानकारियां मिली हैं उसके आधार पर कैसे नक्शा तैयार करते हैं, कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज करेंगे, किस इंस्ट्रूमेंट का एप्लीकेशन कहां पर आपको दिखने को मिलेगा, वगैरह वगैरह। तो माय डियर स्टूडेंट्स, अगर हम लोग, अगर हम लोग BASIC SURVEYING में सर्वेइंग की बात करें, सर्वेइंग की बात करें तो सर्वेइंग को कहते हैं, सर्वेइंग में बी डिफाइंड एज, सर्वेक्षण को परिभाषित किया जाता है as a science of determining the position in three dimension. सर्वेक्षण एक विज्ञान है, एक कला है, जिसमें हम लोग किसी भी चीज के पोजीशन को ज्ञात करते हैं जो हमारे थ्री डायमेंशनल स्पेस में है, of natural and manmade features. किनके पोजीशन को ज्ञात करते हैं? Three dimensional object, three dimensional space में जो ऑब्जेक्ट्स हैं, ऑब्जेक्ट्स नेचुरल भी हो सकते हैं, माउंटेन्स हो सकते हैं, हिल्स हो सकते हैं, रिवर्स हो सकते हैं, ऑब्जेक्ट्स मैनमेड भी हो सकते हैं, टावर हो सकते हैं, बिल्डिंग हो सकते हैं, रोड हो सकते हैं, कैनाल्स हो सकते हैं। ऑन और बीनीथ द अर्थ सरफेस, वो अर्थ सरफेस पर भी हो सकते हैं, अर्थ सरफेस के नीचे भी हो सकते हैं, सतह के थोड़े ऊपर भी हो सकते हैं।
Surveying is the art, surveying एक कला है my dear students, of determining the relative position of any object, जिससे हम लोग अपने पृथ्वी के सतह पर यदि कोई वस्तु है, कोई पॉइंट है, उसके पोजीशन को ज्ञात करते किसी रेफरेंस पॉइंट के रेस्पेक्ट में। इसलिए यहां पर रिलेटिव लग गया है शब्द। On the earth surface, above the earth surface और at the earth surface. Clear है my dear students? The main objective of surveying, surveying का मेन उद्देश्य क्या है? Is to collect data, data को कलेक्ट करना। अब देखो, कुछ भी हम डिजाइन करते हैं या कंस्ट्रक्ट करते हैं, जैसे रेलवे ट्रैक बनाना है, कैनल्स बनाना है, कुछ भी चीज हमको बनाना है, तो my dear students, किसी भी चीज का जब कंस्ट्रक्शन हम लोग करते हैं तो किसी जगह पर करेंगे, तो उस जगह पर करने के लिए पहले उस जगह का सर्वेक्षण करना पड़ता है कि कहां पर हम लोग अपने स्ट्रक्चर को खड़ा करेंगे। तो my dear students, जब हम किसी क्षेत्र का सर्वेक्षण करते हैं तो हमें डेटा मिलता है। उस डेटा के आधार पर फिर हम लोग उस क्षेत्र में यह तय करते हैं हमें रोड को कहां पर बनाना है, और बनाने से पहले उसकी डिजाइनिंग की जाती है। रेलवे लाइन कहां पर बनाना है, इरिगेशन के लिए कैनाल कहां पर बनाना है, वाटर सप्लाई सिस्टम कहां कैसे बनाना है, सीवेज डिस्पोजल एक्सेट्रा सिस्टम हमें कहां कैसे बनाना है। इन सब चीजों को आगे हम लोग पढ़ेंगे। अभी बस आप इतना जानिए कि सर्वेक्षण जब हम लोग किसी क्षेत्र का करते हैं तो उस क्षेत्र का हमें डेटा मिल जाता है। उस डेटा के आधार पर उस क्षेत्र का हम नक्शा बना लेते हैं और उस नक्शा के आधार पर हम ये तय करते हैं कि किस जगह पर हम किस चीज को कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं जो हमारे लिए उपयुक्त होगा। My dear students, my dear students, अब my dear students, आप लोगों का जो सब्जेक्ट है BASIC SURVEYING, इस सब्जेक्ट में आप लोगों को टोटल 5 चैप्टर पढ़ने हैं। पहला चैप्टर जो है वो है overview and classification of survey. Overview of surveying में हम लोग जानेंगे कि BASIC SURVEYING है क्या, BASIC SURVEYING किस सिद्धांत पर काम करता है, उसका प्रिंसिपल क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है और इसका एप्लीकेशन क्या है। इसके बाद my dear students, इसी चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे कि हम लोग अपने सर्वेक्षण को कितने आधारों पर बांटते हैं।
और सर्वेक्षण का जब वर्गीकरण किया जाएगा तो कौन से सर्वे को कहां पर हम लोग यूज करेंगे, कौन से सर्वेक्षण के मेथड को हम लोग किस जगह पर यूज करेंगे, इन सारी बातों को आपको यूनिट नंबर वन में पढ़ना है। यूनिट नंबर टू में माय डियर स्टूडेंट्स हम लोग पढ़ते चेन सर्वे। अगर किसी क्षेत्र का सर्वेक्षण चेन के मदद से करते हैं तो उसको चेन सर्वेइंग कहते हैं। चेन सर्वेइंग स्मॉल रीजन के सर्वेक्षण के लिए यूज होता है। ऐसा क्षेत्र जिसका एरिया क्षेत्रफल कम हो, उसके सर्वेक्षण में हम लोग चेन सर्वेइंग को यूज करते हैं माय डियर स्टूडेंट्स। किसी स्मॉल एरिया वाले रीजन का या किसी स्मॉल एरिया वाले रीजन में कोई भी ऑब्जेक्ट का पोजीशन किसी रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में कितना है, इसको ज्ञात करने के लिए चेन सर्वेइंग करते हैं, जिसमें चेन की मदद से किसी पॉइंट का पोजीशन किसी रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में निकालते हैं। लेकिन इसमें केवल लीनियर मेजरमेंट आपको दिखेगा। इसके बाद माय डियर स्टूडेंट्स है कॉम्पास ट्रेवर्स सर्वे। अगर आपका क्षेत्र जिसका आपको सर्वेक्षण करना है बहुत बड़ा है, क्षेत्रफल बड़ा है, तो फिर वहां पर चेन सर्वे करना, करने से केवल काम नहीं चलेगा। वहां पर सर्वेक्षण में हम लोगों को किसी भी ऑब्जेक्ट का पोजीशन किसी रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में निकालने के लिए लीनियर मेजरमेंट भी करना होता है, उसके लिए चेन और टेप का मदद लेंगे। और साथ में हमें किसी ऑब्जेक्ट का पोजीशन किसी रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में निकालने के लिए दिशा भी निकालना पड़ता है, डायरेक्शन भी निकालना पड़ता है, तो उसके लिए फिर कॉम्पास का मदद लेंगे। तो ऐसा सर्वेक्षण जिसमें कॉम्पास का भी यूज हो रहा है उसको कॉम्पास सर्वेइंग कहना है। इसके बाद माय डियर स्टूडेंट्स नेक्स्ट है लेवलिंग एंड कंटूरिंग। लेवलिंग में हम लोग ज्ञात करते हैं, लेवलिंग में माय डियर स्टूडेंट्स हम लोग ज्ञात करते हैं, हम लोग ज्ञात करते हैं किसी भी पोजीशन के रिस्पेक्ट में ग्राउंड पर कोई भी पॉइंट कितने एलिवेशन पर है, कितने ऊंचाई पर है, या कितने डिप्रेशन में है, कितनी गहराई में है, इसको कहते हैं लेवलिंग करना। माय डियर स्टूडेंट्स इस यूनिट में पढ़ेंगे कि लेवलिंग में कितने यंत्र होते हैं, कितने मेथड से हम लोग लेवलिंग करते हैं वगैरह वगैरह। इसके बाद साथ में कंटूरिंग भी पढ़ेंगे। हमारे पृथ्वी पर इस क्षेत्र पर, इस क्षेत्र जिसका सर्वेक्षण करना है, इसमें बहुत सारे ऐसे पॉइंट होंगे जो इस रेफरेंस पॉइंट से सेम लेवल पर होंगे। तो इन सारे पॉइंट्स को जोड़ने वाला ये जो लाइन होगा इसको बोलते हैं कंटूर।
तो कंटूरिंग लेवलिंग करने के बाद हमें यह मालूम चल जाता है कि इस क्षेत्र में कौन से कौन से पॉइंट्स हैं जो इस रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में सेम लेवल पर हैं, जिससे हम लोग फिर कंटूरिंग लाइन खींचते हैं, ड्रॉ करते हैं और फिर उस आधार पर कंटूरिंग मैप को तैयार करते हैं। तो ये यूनिट नंबर फोर में आप लोगों को पढ़ना है। यूनिट नंबर फाइव में माय डियर स्टूडेंट्स हम लोग पढ़ते हैं measurement of area and volume. ये जैसे कोई क्षेत्र है, इस क्षेत्र का क्या एरिया है, इसको कैलकुलेट करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट होता है डिजिटल प्लानीमीटर। इसके मदद से हम लोग किसी भी क्षेत्र के एरिया को निकाल लेते हैं। या अगर रोड बनाना है तो रोड बनाने से पहले माटी की कटाई भी होती है, माटी की भराई, ताकि रोड को एक लेवल में लाया जा सके। तो कितना वॉल्यूम एक्सवेशन करना है, कितना वॉल्यूम अर्थ के मटेरियल का फिलिंग करना है, ये सब हम लोग कैलकुलेशन इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो ये चैप्टर सिविल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स, ये सब्जेक्ट सिविल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स के लिए, उनके आने वाले भविष्य के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है। और इस सब्जेक्ट में हम तुमको अपना पूरा अनुभव देंगे फील्ड का, जो हम सीखे हैं, जो प्रैक्टिकल नॉलेज हमारे पास है, वो पूरा नॉलेज हम अपना इस सब्जेक्ट में तुम लोग को दे देंगे। तुम लोग को कहीं से भी इस सब्जेक्ट में कोई परेशानी होने वाली नहीं है। माय डियर स्टूडेंट्स, इस सब्जेक्ट का टोटल 60 वीडियो लेक्चर्स हैं as per your syllabus. White board पर बने, क्वालिटी बहुत अच्छा है। अब उन 60 लेक्चर को पुनः बनाना थोड़ा सा दिक्कत है, तो रिकॉर्डेड लेक्चर आपको व्हाइट बोर्ड पर ही मिलेंगे और जो लाइव लेक्चर होंगे वो डिजिटल बोर्ड पर इसी प्रकार से होंगे। तो सर्वे में आप लोगों को रिकॉर्डेड लेक्चर्स एक आज से अपलोड होने शुरू हो जाएंगे। जाए सिविल के एप्लीकेशन पर, एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, एक वीक में सारा वीडियो आपको मिल जाएगा। तब तक आप लोग देखना शुरू कीजिए और पढ़ना शुरू कीजिए और इस सब्जेक्ट का आनंद लीजिए, क्योंकि ये सब्जेक्ट ही है आनंद लेने वाला। तो चलिए स्टूडेंट्स, थोड़ा सा इस सब्जेक्ट के बारे में तुमको बताएं कि क्या-क्या चीजें तुमको पढ़नी, एक आइडिया लग जाए। माय डियर स्टूडेंट्स, इस सब्जेक्ट में किताब तो बहुत सारा है, लेकिन एक ही किताब तुमको बताएंगे, क्योंकि 75 को खरीद के क्या करोगे। एक ही किताब तुमको बताएंगे, उसका नाम है N N Basak. N N Basak है ना, सर्वेइंग बाय एन एन बसक। ये आप किताब खरीद लीजिएगा, इससे बेहतर किताब सर्वेइंग का कुछ नहीं है। तो चलिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो लेक्चर के लिए हम लोग इतना रखेंगे, अगले वीडियो लेक्चर में मिलते हैं और अपने सिलेबस को शुरू करते हैं। लाइव लेक्चर एक आज शाम में या कल आपको रूटीन मिल जाएगा और एक से दो दिन में, मतलब कोशिश रहेगा हम लोगों का कि 5 तारीख तक किसी भी हालत में आप लोगों का लाइव क्लास शुरू हो जाए। जय सिविल के ऐप पर ही चलेगा। तो चलिए students, have a very good day.